नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा दो के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न। आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, इससे बाहर आपका ऑब्जेक्टिव नहीं जाएगा। तो चलिए, आज हम सिर्फ लिए हैं यूरोप में राष्ट्रवाद से प्रश्न लिए हैं, जो कि सभी प्रश्न अति महत्वपूर्ण हैं। तो चलते हैं प्रश्न की ओर। प्रश्न आप देखिए और समझिए। पहला प्रश्न है कि इटली तथा जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? इटली तथा जर्मनी वर्तमान में किस महादेश के अंतर्गत आते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि घो, पश्चिमी एशिया में। इटली और जर्मनी कहाँ आते हैं? पश्चिमी एशिया में। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए, फ्रांस में किस शासन वंश की पूर्ण स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा की गई थी? फ्रांस में किस शासन वंश की पूर्ण स्थापना वियना कांग्रेस द्वारा की गई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर गो, यानी कि बुर्बू वंश। अगला प्रश्न देखिए, मेजनी का संबंध किस संगठन से था? मेजनी का संबंध किस संगठन से था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर खो, यानी कि कार्बोन। इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरोध निम्न में कौन था? इटली एवं जर्मनी के एकीकरण के विरोध कौन था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर गो, यानी कि option number C, Australia. Germany और इटली के एकीकरण का विरोध में कौन था? ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न देखिए, काउंट कावर को विक्टर एमुल ने किस पद पर नियुक्त किया था? काउंट कावूर को विक्टर एमुलून ने किस पद पर नियुक्त किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर गो, यानी कि सी, प्रधानमंत्री का किया था उसको। अगला प्रश्न देखिए, गेरीवाल्टी पेशे से क्या था? गेरेवाल्टी पेशे से क्या था? तो गेरेवाल्टी जो है कि पेशे से वह नाविक था। अगला प्रश्न देखिए, जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर खो, यानी कि नेपोलियन बोनापार्ट ने। जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था? नेपोलियन बोनापार्ट ने। अगला प्रश्न देखिए, जलवेरिन एक संस्था थी। जलवेरिन एक संस्था थी, तो वह कौन सा संस्था था? जलवेरिन एक संस्था थी, तो वह कौन सा संस्था था? जल्दी सोचिए दोस्तों।
तो व्यापारियों की संस्था थी। अगला प्रश्न देखिए, रक्त एवं लोह की नीति का अवलोकन किसने किया था? रक्त एवं लोह की नीति का अवलंबन किसने किया? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर गो, यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिस्मार्क ने। अगला प्रश्न देखिए, फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी यानी घो 1871 ईस्वी में, 1871 ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न देखिए, यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान स्रोत रहा है? यूरोप वासियों के लिए किस देश का साहित्य एवं ज्ञान विज्ञान प्रेरणा स्रोत रहा है? प्रेरणा स्रोत रहा है। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर खो यानी बी यूनान। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में एड्रियानोपोल की संधि किस देश के साथ हुई? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर खो यानी ये भी हो जाएगा यूनान। अगला प्रश्न देखिए, ओटो को निम्न में कहा का राजा घोषित किया? ओटो को निम्न में कहाँ का राजा घोषित किया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा खो यूनान। यह भी प्रश्न का उत्तर हो जाएगा यूनान। अगला प्रश्न देखिए, यूनान को एक राष्ट्र स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया। यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया गया तो कब किया गया? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा 1832 ईस्वी में। अठारह सौ किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार स्थित है? किस राज्य में खनिज तेल का विशाल भंडार स्थित है? तो वह असम में। ऑप्शन नंबर ए असम में स्थित है। अगला प्रश्न देखिए, भारत के किस किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? भारत के किस स्थान पर पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि तारापुर, तारापुर में किया गया था। अगला प्रश्न देखिए कि कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जो है कि ये अनवीकरणीय है, कोयला। कोयला अनवीकरणीय ऊर्जा है। अगला प्रश्न देखिए, प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण तो यह पेट्रोल, सॉरी दोस्तों ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि खो विद्युत हो जाएगा। विद्युत जो है कि प्राथमिक ऊर्जा का स्रोत नहीं है, विद्युत याद रखिएगा, विद्युत प्राथमिक ऊर्जा का स्रोत नहीं है। अगला प्रश्न है, ऊर्जा का गैर प्रारंभिक स्रोत है। ऊर्जा का गैर प्रारंभिक स्रोत है तो सौर ऊर्जा, ऑप्शन नंबर आ जाएगा सौर ऊर्जा। जब भी पूछा जाए प्रश्न में कि ऊर्जा का गैर प्रारंभिक स्रोत है तो क्या हो जाएगा? सौर ऊर्जा, याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण हुआ था। तो गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कब हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि 20 करोड़ वर्ष पूर्व। अगला प्रश्न देखिए, भारत में कोयले का सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य यानी भारत में सर्वप्रमुख उत्पादक राज्य कोयले का कौन सा हो जाएगा? तो झारखंड होगा। सबसे अधिक कोयला का उत्पादन होता है झारखंड में। तो अगला प्रश्न देखिए, सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है? तो सर्वोत्तम देखिए कोयला दोस्तों चार प्रकार का होता है, जैसे यहाँ का आपका दे दिया है एंथ्रासाइट, पीट, लिग्नाइट और बिटुमिनस। तो इनमें से जो है कि सर्वोत्तम कोयला जो होता है वह हो जाएगा आपका एंथ्रासाइट, ये सर्वोत्तम कोयला है। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर, मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका खनिज तेल हेतु, खनिज तेल हेतु। अगला प्रश्न देखिए आपका, भारत का प्रथम तेल शोध कारखाना कहाँ स्थित है? तो भारत का प्रथम तेल कारखाना शोध कहाँ स्थित था? तो डिगबोई, डिगबोई में स्थित था। अगला प्रश्न देखिए, प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? तो पेट्रोलियम होगा, याद रखिएगा। प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? तो पेट्रोलियम के साथ। अगला प्रश्न है आपका, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर अवस्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि सतलज नदी पर। याद रखिएगा, भाखड़ा नंगा बांध परियोजना किस नदी पर है? तो यह सतलज नदी पर है, भाखड़ा सतलज नदी पर। अगला प्रश्न देखिए, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका तुंगभद्रा, याद रखिएगा।
तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण है। ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका बरौनी। ताप विद्युत केंद्र का उदाहरण है बरौनी। अगला प्रश्न देखिए, यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थान है। यूरेनियम का प्रमुख उत्पादक स्थल है, तो यह स्थल है कहाँ? झारखंड में पाया जाता है और उस स्थल का नाम है जादूगोड़ा। याद रखिएगा जादूगोड़ा। अगला प्रश्न देखिए, एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह है। एशिया का परमाणु विद्युत गृह है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका तारापुर। ऑप्शन याद रखिएगा, एशिया का सबसे बड़ा परमाणु विद्युत गृह कहाँ है? तारापुर में। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है निम्न को प्राथमिक क्षेत्र भी कहा जाता है। तो प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कृषि क्षेत्र को कहा जाता है प्राथमिक क्षेत्र। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है इनमें कौन सा देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? इनमें कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? तो वह है भारत। याद रखिएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था कहाँ है? भारत। इनमें अमेरिका, रूस और भारत। तो अमेरिका में मिश्रित अर्थव्यवस्था नहीं है, नहीं रूस में है, तो भारत आंसर इसका हो जाएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था है भारत। अगला प्रश्न देखिए, भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो याद रखिएगा 15 मार्च 1950 को भारत में योजना आयोग का गठन किया गया था। अगला प्रश्न देखिए, जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है वह देश कहलाता है। जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होगा तो क्या होगा? वो विकसित देश होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, विकसित देश होगा, याद रखिएगा। इनमें से किसे पिछड़ा राज्य कहा जाता है? तो पिछड़ा राज्य याद रखिए बिहार राज्य को कहा जाता है, पिछड़ा राज्य। अगला देश देखिए, अगला प्रश्न देखिए, देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था देश के बांधों को मंदिर कहा था। अगला प्रश्न देखिए, प्राणियों के शरीर में कितना प्रतिशत जल की मात्रा निहित होती है? तो पैंसठ प्रतिशत होगा, पैंसठ प्रतिशत से ऊपर भी होता है दोस्तों, पैंसठ प्रतिशत होगा। अगला प्रश्न देखिए, बिहार में अति जल दोलन से किस तत्व का संद्रण बढ़ा है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका आर्सेनिक, आर्सेनिक। ठीक, अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है लक्ष्मी सागर झील किस राज्य में स्थित है? लक्ष्मी सागर झील किस राज्य में स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी सी, यानी कि बिहार में। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन लवीकरणीय झील है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है कि सी, यानी कि सांभर झील, सांभर झील। ठीक, अगला प्रश्न देखिए, गंगा नदी पर गांधी सेतु किस शहर के निकट अवस्थित है? गंगा नदी पर गांधी सेतु किस शहर के निकट अवस्थित है? तो यह हो जाएगा पटना, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? तो भ्रंश घाटी से जो बहती है वह ताप्ती नदी बहती है। अगला प्रश्न देखिए, कौन सी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है? कौन सी नदी प्रायद्वीपीय भारत की लंबी नदी है? तो यह हो जाएगा गोदावरी नदी। प्रायद्वीपीय नदी भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, सिंधु जल समझौता कब हुआ था? सिंधु जल समझौता कब हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका 1960 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, सांगपों किस नदी का उपनाम है? सांगपों किस नदी का उपनाम है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपों नदी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से गर्म जल का प्राप्तांक कौन सा है? तो यह हो जाएगा ब्रह्मकुंड। कोसी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो कोसी नदी का उद्गम स्थल जो है वह है आपका गोसाई धाम।